बड़ी खबर रूदर पयाक से सामने आ रही है जहां जंगल में घास काटने के गई महिला पहाडी से खाई में गर गई और उसकी मौत हो गई जिला आप्दा प्रबंदन अधिकारी नंदन सिंग रजवार से मिली जानकारी के अनुसार एक मैला जंगल में घास काटने के लिए गई थी और अच्रानक से मैला लगबग 250 से 300 मीटर नीचे गहरी खाई में गिर गई जिसके बाद 56 वर्षी मैला की दर्दनाक मौत हो गई सूचना मिलता है SDRF और DDRF की टीम 108 अम्बुलेंस के साथ घटना स्थल पर पहुची और मैला के शफ को कड़ी मशक्कत के बाद गहरी खाई से रेस्क्यू किया ग्रामीरों के साथ रेस्क्यू ट्यूमे ने कड़ी मशक्कत के बाद मैला के शफ को खाई से निकाला है मैला के शफ को पोस्त मॉटम के लिए जिला अस्पताल भेजा जा रहा है